नुश्कार दोस्तों आल इंडिया गोल्ड प्राइज यूटूब चैनल में आपका स्वागत है सोने चांदे के ताजा दाम सबसे पहले पाने और सोने चांदे के तेजी मंदी रिपोर्ट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे सोने की आने वाले दिनों में क्या कुछ तेजी मंदी रहने वाली है आपको सोना अभी मार्च में खरी देना चाहिए या अपरेल में खरी देना चाहिए आपको पुरी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं सोने के दाम में रिकोर्ड इस्तर पर गिरावट जानिय बाजार में क्या है संभावना जी हां सोने के दाम में लगातार गिरावट हो रही है MCX एक्षेंज पर 5 अपरेल 2020 के वाईदा का गोल्ड भाव बीते सबता है 44,750 रुपे पर 30 ग्राम पर बंद हुआ जबकि 4 जून 2020 वाईदा के सोने का भाव MCX पर 45,107 रुपे पर 10 ग्राम पर बंद हुआ था वहीं इंटरनेशनल मार्केट में गोल्ड का वाईदा भाव 17,19,12 पर थी हाजिर भाव रहा तो अभी दोस्तों बात करें सोने की भाव की तो गोल्ड के भाव अपनी रिकोर्ड इस तर से काफी गिर चुके है सोने के गरेलू बाव का पिछला उची इस तर 7 अगस 2020 को था तब सोने का वाईदा बाव 57,000 रुपे पर थी 10 ग्राम था और अभी दोस्तों उसमें 10 से 11,000 रुपे तक की गिरावट आ चुकी है बात करें अगर तो सोने अपनी रिकोर्ड इस तर से 21 फीजदी से अधेक तूट चुका है इस समय गोल्ड में लंबे समय के लिए निवेस या नई खरीदारी नहीं करना चाहिए हरीवे ने का कि सोने में गिरावट का दोर इसलिए निवेस से बचना चाहिए अभी कीमतों में गिरावट का इंतिजार करना चाहिए यानि दोस्तों अभी सोने में और गिरावट आएगी अगर आप सोने में निवेस करना चाहते हैं या आप सोना खरीदिना चाहते हैं तो आपके लिए जो है एक बहुत अच्छा विकलप रहेगा कि आप थोड़ा से इंटजार और कर सकते हैं अभी दोस्तों सोने की किमतों में आगे भी गिरावट आने की संभावना एक्सपर्ट मान रहे हैं तो दोस्तों मार्च के मेने में भी अगर आप सोना करें दिना चाहते हैं अभी के लिए होली से पहले तक तो भी आपके लिए अच्छा रहेगा क्योंकि तब तक भी सोने की किमतें जोए किम रहेगी और उसके बाद में जो है वो आगे जाकर के बाद सकर hво फिल मिर अपरियल की तो अपरियल के मेने में ज़ार से बारास रुपे तक की और गिरावट देखने को बेलगी यानि लगबग 40,000 रुपे तक का इस तर जो है वो सोना चूँ सकता है तो आपको अभी थोड़ा और इतजार कर सकते हैं तो दोस्तो सोने चाने की ताज़ा अपडेट आपको हम चैनल पर सबसे पहले देते हैं तो आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकों को दबाएं आपको अपडेट सबसे पहले मिलेगी धन्यवाद